Hi everyone, welcome back to my channel. मैं हूं शिवानी, ले आई हूं आप लोगों के लिए एक और हैशटैग bebold की वीडियो। आज का टॉपिक बहुत ही काम आने वाला है मेरे सारे मेल व्यूअर्स के लिए, यानी कि जितने भी लड़के हैं पेन पेपर लेके नोट्स बना लीजिए। आज की वीडियो आपके बहुत ही काम आने वाली है। आज मैं आपको बताती हूँ कि जो लड़कियाँ होती हैं, जो औरतें होती हैं, उनका मन सबसे ज़्यादा कब करता है सेक्सुअली इंटरकोर्स करने का, फिजिकली इन्वॉल्व होने का अपने पार्टनर के साथ। उनके मूड को आप कैसे पहचानें ये भी मैं आपको बताऊंगी। और अगर उनका मूड ठीक नहीं है, किसी भी रीज़न से आपको ऐसा लगता है कि उनका मूड ठीक नहीं है, तो कैसे आप उनका मूड बना भी सकते हैं, छोटे मोटे टिप्स इसके बारे में भी दूंगी। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक तो बनता है ना यार, लाइक कर देना और कमेंट करके आप मुझे अपना फीडबैक या सजेशन दे सकते हैं। और मेरे आने वाले और भी वीडियोज़ ऐसे देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन है, उसे प्रेस कर दीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन ऑन करेंगे तो आपको मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन भी मिलते रहेंगे। आइए शुरू करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले बात करते हैं फिजिकल लेवल पे, यानी कि हमारी जो बॉडी है वो खुद से कब डिमांड करती है सबसे ज़्यादा सेक्स के लिए। तो देखिए, एक मासिक चक्र होता है जो नॉर्मली लोगों को पता ही होगा कि एक पूरा महीना एक साइकिल चलती है हमारी, हार्मोनल साइकिल कह लो उसे, मासिक चक्र कह लो, हमारा जो एक पीरियड्स आते हैं उसके बाद जो पूरा महीना हमारी बॉडी में काम चल रहा होता है इंटरनली, उसके बेसिस पे हार्मोनल उतार चढ़ाव होते हैं, उस सब के बेस पे मैं आपको बताती हूँ। पीरियड्स के बाद में जब ओव्यूलेशन का टाइम आता है, यानी कि वो टाइम जब हमारी बॉडी डिमांड करती है सेक्स के लिए कि मेल पार्टनर के साथ इंटरकोर्स हो, मीटअप हो और उसके बाद हमारी बॉडी में प्रेगनेंसी हो जाए। तो जब फीमेल के ओव्यूलेशन का टाइम होता है, ऐसे टाइम में फीमेल का अंदर से मन करता है सेक्सुअली इन्वॉल्व होने का, तो ये हार्मोनल लेवल पे उनके अंदर से डिज़ायर आती है। वहीं कुछ ऐसे टाइम भी होते हैं जब फीमेल बहुत ज़्यादा क्रैंकी होती हैं और उनका मूड बिल्कुल भी नहीं होता है, जैसे कि पीरियड्स वाला टाइम। पीरियड्स के टाइम पे बहुत ज़्यादा क्रैंकी गर्ल्स होती हैं एंड पीरियड्स के जो तुरंत बाद, जैसे कि अभी पीरियड गए हुए एक या दो दिन हुए हैं, उस टाइम तक भी उनका थोड़ा सा मूड ख़राब रहना, थोड़ा क्रैंकी रहना, थोड़े मूड स्विंग्स होना, ये सब रहते हैं। और जिसके चलते हो सकता है अगर उनका मेल पार्टनर ज़्यादा ट्राई करता है इंटरकोर्स करने का उस टाइम पर, तो हो सकता है वो उसे मना कर दें या झुंझला दें या अंदर से उनका मन ही नहीं होगा, आप फोर्स करेंगे तो नहीं हो पाएगा। वहीं अगर उनकी बॉडी खुद से ही डिमांड कर रही है और ऐसे में आप ट्राई करते हैं तो थोड़े से ट्राई में ही आपका बात बन सकती है। तो ये फिजिकल लेवल पे मैंने आपको चीज़ें बताई कि पीरियड्स वाले टाइम पे, पीरियड्स के तुरंत बाद वाले टाइम पे एक या दो दिन में हो सकता है फीमेल थोड़ा क्रैंकी रहे। इवन पीरियड्स के शुरू होने के पहले के भी एक दो दिन से हो सकता है उनके पेट में थोड़ा दर्द हो, वो मूड स्विंग्स, क्रैंकी जैसा फील करे। वहीं जो महीने के बीच का टाइम होता है, ओव्यूलेशन का टाइम होता है, उसमें उनका सबसे ज़्यादा मन करता है। तो ये तो बात हो गई फिजिकल लेवल पे। अब बात करते हैं मेंटल लेवल पे, क्योंकि फीमेल्स के लिए मेंटल प्लेजर ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, उनके लिए ज़्यादा मायने रखता है। वहीं एक मेल की रिक्वायरमेंट शायद इतनी सी होती है कि उसकी एक फ़िज़िकल नीड है एक गर्ल के साथ फिज़िकली इन्वॉल्व होना। वहीं एक गर्ल जो है वो रोमांटिक फ़ील करती है, लवेबल फील करती है और मेंटल लेवल पे प्लेजर को ढूंढ रही होती है। ऐसे में अगर वो मेंटली पहले से ही डिस्टर्ब है किसी कारण से, यानी कि उसकी लाइफ में अगर स्ट्रेस है, किसी बात से लेकर थोड़ी चिंता में है, परेशान है, या आपके रिलेशनशिप में ही चीज़ें ठीक नहीं चल रही हैं, बॉयफ्रेंड या हस्बैंड के साथ में नॉर्मली रिश्ते में ही प्रॉब्लम चल रही है, लड़ाइयाँ हैं, चीज़ें ठीक नहीं हैं, तो ऐसे में शायद सेक्सुअली इन्वॉल्व होने का उनका अंदर से ही मन ना करे। एक और मज़ेदार सा फैक्ट मैं आपको बताती हूँ, फीमेल्स का जो मूड है और उनकी जो सेक्सुअल नीड है वो आपस में इंटरकनेक्टेड होते हैं। अगर उनका मूड किसी भी रीज़न से ख़राब है तो उनका सेक्स करने का मन नहीं करेगा और उन्होंने बहुत टाइम तक सेक्स नहीं किया है, उनके अंदर एक सेक्सुअल टेंशन बिल्ड हो रही है, उसकी वजह से उनका मूड ख़राब रह सकता है। तो दोनों ही आपस में इंटर रिलेटेड हैं, तो आपको उस हिसाब से आगे वर्क करना होता है। अब कैसे थोड़ा सा कंफ्यूज कर दिया होगा मैंने आपको, बट don't worry, मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स देती हूँ जो कि आपकी काफ़ी हेल्प करेंगे एक फ़ीमेल के मूड को बेहतर समझने में और उनके मूड को थोड़ा लाइट अप करने में। मेरी पहली टिप आप लोगों के लिए ये है कि अपने पार्टनर की पीरियड साइकिल का थोड़ा ध्यान रखिए। उनके पीरियड्स कब कौन सी डेट को आते हैं, कितने दिन तक रहते हैं, उनके पीरियड साइकिल में कब सबसे ज़्यादा उनको हैवी फ्लो रहता है जिसमें उनका मूड सबसे ज़्यादा शायद ख़राब रहता हो और उसमें आपके मॉरल सपोर्ट की, इमोशनल सपोर्ट की उन्हें सबसे ज़्यादा ज़रूरत हो। फॉर एग्जांपल, पहले दूसरे दिन उनको ज़्यादा ब्लीडिंग होती है, ज़्यादा वो क्रैंकी रहती हैं, या फिर दूसरे तीसरे दिन, तो इस तरीके से थोड़ा उनसे बात करके जानने की कोशिश कीजिए। उनके पीरियड साइकिल में क्या नॉर्मल डेज़ में ही आती है, जैसे कि 28 से 30 दिन की या 32 दिन की साइकिल है, उनकी क्या साइकिल रहती है, कितने दिनों बाद उनके दोबारा पीरियड आते हैं, ये भी थोड़ा सा उनसे जानने की कोशिश कीजिए। इससे भी आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिलेगी। जैसे कि अगर उनके पीरियड की साइकिल नॉर्मल है तो उनको बहुत ज़्यादा हार्मोनल इश्यूज, मूड स्विंग्स की प्रॉब्लम नहीं होगी। वहीं अगर एक फ़ीमेल की पीरियड साइकिल जो है वो नॉर्मल नहीं है, बहुत ज़्यादा डिले करके पीरियड्स आ रहे हैं या बहुत जल्दी आ जाते हैं या बहुत ज़्यादा एक्सेसिव ब्लीडिंग अगर उन्हें होती है, ऐसा कोई भी अगर उन्हें पीरियड से रिलेटेड इशू है तो वो ज़्यादातर क्रैंकी रहती हैं, मूड स्विंग्स उनको बहुत ज़्यादा रहते हैं और ऐसे में उनको थोड़ा सा अपने हार्मोनल इम्बैलेंस पे काम करने की ज़रूरत होती है। तो इन सब चीज़ों के बारे में उनसे डिस्कस कीजिए, उनको लगेगा कि आप उनकी केयर भी करते हो और इसके थ्रू आपके सेक्स लाइफ पे क्या असर पड़ रहा है उसके बारे में भी आपको काफ़ी चीज़ पता चलेगी। मेरी दूसरी टिप आप लोगों के लिए ये है कि उनके मूड को चेक करना आपको आना चाहिए। जैसे कि जब उसका मूड ख़राब होता है तो वो कैसे बिहेव करती है, क्या वो गुस्से में बड़बड़ाती है या वो बात बात पे आपसे लड़ने को करती है या कुछ भी ऐसे साइंस अगर देती है जिससे आपको पता चलता है कि उसका मूड ख़राब है। वहीं नोटिस करने की कोशिश कीजिए कि जब उसका मूड अच्छा होता है तब वो कैसे रिएक्ट करती है। तो थोड़ा सा आपको पता चलेगा कि आपकी पार्टनर मूड ख़राब होने पे कैसा रिएक्ट करती है और मूड अच्छा होने पे कैसा। इससे आपको हमेशा सिग्नल मिलते रहेंगे कि अगर वो ऐसे बिहेव कर रही है मतलब उसका मूड अच्छा है और ऐसे बिहेव कर रही है तो उसका मूड ख़राब, और उसके अकॉर्डिंग आप एक्ट कर सकते हैं। मेरी नेक्स्ट टिप, थर्ड टिप आप लोगों के लिए ये है कि फीमेल का जब अंदर से खुद का मन कर रहा होता है तो वो कुछ साइंस, कुछ ऐसे सिग्नल्स देती हैं अपने मेल पार्टनर को जिन्हें आपको पकड़ना आना चाहिए। ये साइंस वैसे तो बहुत सारे और हर लड़की के अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन कुछ कॉमन साइंस मैं आपको बताती हूँ। वो बहुत ज़्यादा आपसे कडली, लवी डवी फील करेगी, आपको हग करना, किसेस करना, ज़्यादा रोमांटिक आपके साथ इन्वॉल्व होने की कोशिश करेगी। इसके अलावा वो अगर ड्रेसअप करे, आपको बार-बार ऐसे कॉम्प्लीमेंट की चाह करे कि आप उसे कॉम्प्लीमेंट दो या पूछे मैं कैसी लग रही हूँ, एकदम अलग से ड्रेसअप वगैरह सिर्फ और सिर्फ आपके लिए अगर वो कर रही है तो ये भी एक साइन हो सकता है। आपसे अगर वो थोड़ा डर्टी टॉक, रोमांटिक टॉक कर रही है, ये भी एक साइन हो सकता है। बहुत सारे साइन हो सकते हैं। अगर आप बोलेंगे तो मैं इस पर एक सेपरेट वीडियो बना दूंगी कि एक लड़की क्या-क्या साइन देती है जब वो चाहती है अपने पार्टनर के साथ फिजिकली इन्वॉल्व होना। उस पर हम डिफरेंट बात करेंगे। फिलहाल आप ये करिए कि आप अपने पार्टनर को थोड़ा सा नोटिस करने की कोशिश कीजिए और देखिए कि वो क्या साइन देती है और उसे पकड़ने की कोशिश कीजिए। और एक बार आपने उन साइंस को पकड़ लिया, फिर आप आगे फर्दर उसके साथ इन्वॉल्व हो सकते हैं और बात को आगे बढ़ा सकते हैं। मेरी नेक्स्ट टिप आप लोगों के लिए ये है कि आपको अपने पार्टनर को चीयर अप करना आना चाहिए और जब उसका मूड ज़्यादा ख़राब है तो आपको कोशिश करनी चाहिए उसे चीयर अप करने की। ये नहीं कि आप खुद इरिटेट हो जाओ कि यार मतलब इसका मूड ख़राब है और उस उल्टा ही उससे लड़ लो और वो फिर आपसे लड़ ले और बात बिगड़ जाए। तो थोड़े बहुत आपको ट्रिक्स यूज़ करनी चाहिए कि अगर उसे गुस्सा आप पर नहीं है तो उस गुस्से को आप अपने ऊपर ना उतरवा लें। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल उसका किसी अपने फ्रेंड से लड़ाई हो गई है या घर पर किसी से लड़ाई हो गई है या ऑफिस में किसी से उसे गुस्सा आ रहा है, तो अगर वो आपसे कंप्लेंट कर रही है किसी और की, तो आप पहली बात तो सुनिए, उससे बात करके कम्युनिकेट कीजिए कि उसका मूड क्यों ख़राब है। इसके बाद अगर जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने आपको बताया किसी तीसरे पर्सन की वजह से उसका मूड ख़राब है, तो आप उसे समझाइए कि अरे छोड़ो उसे, वो तो है ही ऐसा, एक दो बुराई आप भी कर दो उसमें ऐड और उसका फिर माइंड को डाइवर्ट करने की कोशिश करो। जिस भी वजह से उसका मूड ख़राब है उससे ध्यान भटका के कहीं और ले जाइए। जैसे कि अगर आ, कोई चीज़ उसे बहुत ज़्यादा पसंद है उसकी बात करो, जिसके बारे में बात करना उसे बहुत ही पसंद है। फॉर एग्जाम्पल अगर शॉपिंग करना उसे बहुत पसंद है तो उस बारे में आप उससे बात कर सकते हो, अरे तुम बहुत दिनों से शॉपिंग पे नहीं गई, अरे या उस दिन शॉपिंग पे गई थी तुमने क्या लिया, तुमने बताया नहीं, अरे नेक्स्ट टाइम शॉपिंग पे कब चलोगी। वहीं अगर कोई लड़की फूडी है, उसे खाने पीने का बहुत शौक है, तो खाने के बारे में बात कर सकते हो कि अरे डिनर पे चलें, क्या खाओगी, क्या खाने का मन है।
मतलब कैसे भी ना कैसे करके उसकी पसंदीदा बात आप करना शुरू कर दीजिए, जिससे कि उसका मन जो है वो डाइवर्ट हो जाए और उसका मूड जो है वो चीयर अप हो जाए। और एक बार जब उसका मूड अच्छा हो जाएगा, फिर उसके बाद आप थोड़ा सा लव वाली बातें, प्यार वाली बातें, अपने प्यार का इजहार कर दीजिए या कुछ रोमांटिक बात कर लीजिए, उसकी तारीफ़ कर लीजिए। ऐसे करके उसका अच्छे मूड को फिर आप रोमांटिक मूड की तरफ ले जा सकते हैं। और रोमांटिक मूड को फिर आगे कैसे बढ़ाना है ये तो आई थिंक हर लड़के को पता ही होगा, फिर आप आगे उनका मूड बढ़ा सकते हैं। अब मेरी लास्ट बोनस टिप आप लोगों के लिए ये है कि बहुत सारे ऐसे डेज़ होते हैं जब एक पार्टनर का मन करता है, वहीं दूसरे पार्टनर का मन नहीं करता है। आप ट्राई करते हो अपनी तरफ से, कभी-कभी वो वर्क करता है, कभी वर्क नहीं करता है, एंड दैट्स ओके। लाइफ कभी ऐसे सीधी नहीं चलती, उसमें उतार चढ़ाव चलते रहते हैं और यही उसकी ब्यूटी है। सो इट्स ओके कि अगर कभी आप बहुत ज़्यादा ट्राई कर रहे हो लेकिन वो वर्क ना करे, इट्स ओके। ज़रूरत है उनसे बात करने की, कम्युनिकेट कीजिए, उनको थोड़ा अंडरस्टैंड करने की कोशिश कीजिए और उनके लिए इमोशनली अवेलेबल रहिए। बहुत सारे लड़कों की प्रॉब्लम ये होती है कि वो, अम, लड़कियों के साथ इमोशनली कनेक्ट नहीं हो पाते और कई बार यही बहुत बड़ा टर्न ऑफ होता है लड़कियों के लिए। जैसा मैंने कहा, क्योंकि उनका, अ, सेक्सुअल टाइम सिर्फ फिज़िकल टाइम नहीं होता, एक मेंटल प्लेजर भी होता है और वो बार-बार, अ, उस इंसान के साथ फिज़िकल इन्वॉल्व होना पसंद करेंगी जहाँ पे उन्हें मेंटली भी प्लेजर मिलता है, जहाँ पे उन्हें अंदर से, अ, सुकून और शांति और अच्छा लगता है। तो आज की वीडियो के लिए था इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा, बताइएगा ज़रूर कमेंट सेक्शन में आपको आज की वीडियो कैसी लगी। और बहुत जल्दी मिलूंगी मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के साथ में। कोशिश कर रही हूँ मैं कि रेगुलर वीडियोस आएँ और अगर आप भी चाहते हो कि मैं रेगुलर वीडियो पोस्ट करूँ तो अपना प्यार मुझे देते रहा करो यार। आपके कमेंट्स जब पढ़ती हूँ, आपके, अ, लाइक्स जब देखती हूँ कि अच्छा वीडियो पे लोगों ने लाइक्स दिए हैं, आप जब शेयर करते हो और भी लोगों तक मेरी वीडियोस पहुँचाते हो, ज़्यादा से ज़्यादा लोग मेरी वीडियो देखते हैं, तब और भी ज़्यादा मन करता है कि हाँ जी काम किया जाए और आपके लिए जल्दी से जल्दी और दूसरी वीडियोस भी लाई जाएँ। तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करिए और मैं आपके लिए बैक टू बैक वीडियोस बनाती रहूँगी। आज के लिए इतना ही, चलती हूँ, मिलूँगी आपसे अगले वीडियो में। Bye, take care.